नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर सिक्स की यहाँ पे शुरुआत हो रही है। बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा Medieval History का दिल्ली सल्तनत की यहाँ पे शुरुआत हो रही है और 1200 एडी से लेके 1400 एडी तक का टाइम पीरियड यहाँ पे शुरू होगा। Mamluk dynasty की शुरुआत कैसे हुई और सबसे पहले Iltutmish और Raziya सुल्तान का राज, इसको हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ से जो कुछ भी शुरू होने वाला है इसको समझने के लिए इससे पहले की वीडियोस देखना ज़रूरी है। तो अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं बिल्कुल देखिए जाके। तो ममलूक सुल्तान तेरहवीं शताब्दी की शुरुआत, struggle for establishment of a strong monarchy, Iltutmish 1210 से लेके 1236 एडी और Raziya सुल्तान 1236 से लेके बारह सौ उनतालीस एडी। Raziya सुल्तान एक बहुत एफिशिएंट लीडर, 1236 टू 1239, उनतालीस में मतलब हिंदी बोल जाता हूँ तो कुछ लोग बोलते हैं इंग्लिश में नंबर्स बोलिए, तो इंग्लिश में नंबर्स बोल रहा हूँ। तो Raziya सुल्तान एक बहुत ही एफिशिएंट लेडी, एक बहुत ही एफिशिएंट रूलर, बट चूंकि एक लेडी थी और एक कंजर्वेटिव मुस्लिम सोसाइटी में लेडी राज नहीं कर सकती, इसके चलते इसके राज को यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया गया। बहरहाल धीरे धीरे करके अब हम लोग एक एक चीज़ सब कुछ यहाँ पे देखते हैं। Mamluk dynasty की अगर बात की जाए तो आप देखोगे कि टर्क्स अपना राज बहुत बड़े इलाके में फैला चुके थे। पंजाब से इन्होंने शुरुआत की, पंजाब में मुल्तान, लाहौर, इन सबको कब्जा किया। फिर गंगा वैली में पहुंचे, गंगा वैली में पहुंचने के बाद फिर बख्तियार खिलजी ने बिहार पे कब्जा किया, बंगाल के एक बहुत बड़े हिस्से पे कब्जा किया। ये पूरी की पूरी कहानी मैंने पिछले वीडियो में आपको बताई है। उसके बाद आप देखोगे कि अगले सौ सालों तक यहाँ पे जो सल्तनत बनेगी उसको दिल्ली सल्तनत बोला जाएगा। ओके, और ये जो दिल्ली सल्तनत के रूलर्स हैं, ऐसा नहीं है कि ये बहुत पीस में राज करेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, for almost 100 years after that the Delhi Sultanate as the state ruled over by these invaders was called was hard pressed to maintain itself in face of foreign invasions, internal conflicts among Turkish leaders and attempts of the dispossessed and subordinate Rajput rulers and chiefs to regain their independence, if possible to oust the Turks. देखिए मोहम्मद गोरी के अंदर ये टर्क्स एंट्री मारेंगे। शुरुआत होगी Mamluk dynasty की कुतुबुद्दीन ऐबक से। अब आप समझिए यहाँ पे बात को, ये जो दिल्ली सल्तनत के राजा था, राजा थे, अगले सौ सालों तक स्ट्रगल करेंगे और इनकी स्ट्रगल की बहुत सी वजहें थी। नॉर्थ की तरफ से मंगोल अटैक कर रहे थे और मंगोल अटैक से तो दिल्ली सल्तनत के राजा खासा परेशान रहे, बहुत लंबे समय तक परेशान रहे। प्लस इनकी इंटरनल पॉलिटिक्स भी बहुत थी। नोबिलिटी की जो Chahalgani थी आगे उठ के आएगी। Chahalgani क्या थी कि पहले तो देखिए जो राजा था वही राज करेगा, बाद में नोबिलिटी भी अपने आप को बहुत हीरो बनने लगी। नोबिलिटी अलग अलग तरीके की पॉलिटिक्स करके अपने पपेट रूलर को गद्दी पर बैठाना चाहते थे और उसको अपने हिसाब से राज करवाना चाहते थे। तो ये Chahalgani बाद में बहुत डोमिनेट होने लगी। तो internal dissensions, internal political divide, ये कहीं ना कहीं यहाँ पे दिल्ली सल्तनत के रूलर्स को परेशान करेगा। At the same point of time वो जो राजपूत रूलर्स और चीफ्स को हरा के उनके इलाके पे कब्जा करके ये दिल्ली सल्तनत वाले राज कर रहे थे, वो भी तो उठेंगे ना। वो बोलेंगे कि तुमने हमारा इलाका छीन लिया, हम अपना इलाका वापस लेंगे, तो वो भी यहाँ पे लड़ेंगे। तो ओवरऑल स्ट्रगल यहाँ पे बहुत बड़ा था।
It was anyways not easy to tackle all of these struggles. और इन टर्किश रूलर्स ने बहुत हद तक सक्सेसफुल रहे हैं इन डिफिकल्टीज को ओवरकम करने में। दिल्ली सल्तनत में जो डायनेस्टीज आएंगी आपकी, ओके, स्लेव dynasty, आगे तुगलक dynasty, ये सब इनके जो रूलर्स हैं बहुत हद तक सक्सेसफुल रहे हैं, बहुत हद तक उनके फेलियर्स भी हैं। उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। और आप देखोगे कि ये जो दिल्ली सल्तनत की आगे आने वाली डायनेस्टीज हैं, ये केवल नॉर्थ इंडिया तक नहीं फैलेंगी, ये केवल मालवा, गुजरात, बंगाल तक नहीं फैलेंगी, ये डेक्कन और साउथ इंडिया में भी पहुंचेंगे यहाँ पे। और इनका जो इम्पैक्ट होगा ना इंडियन सोसाइटी पे, इंडियन कल्चर पे, वो परमानेंट हो गया। आगे आने वाले समय में सोसाइटी, एडमिनिस्ट्रेशन, कल्चरल लाइफ कहीं ना कहीं दिल्ली सल्तनत के इस रूल के चलते ही अफेक्ट होंगी। आज की डेट में भी दिल्ली नाम के शहर में बहुत सारे कल्चरल ट्रेट्स उस समय के हैं जब दिल्ली सल्तनत के रूलर्स इंडिया के अंदर आए थे। ये बात बिल्कुल सही है, परमानेंट इंपैक्ट होता है कल्चर के ऊपर इस प्रकार के इवेंट्स का। और ये सब शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो मोइजुद्दीन मोहम्मद, जिसका आप मोहम्मद ऑफ गोर भी बोलते हो। मोहम्मद गोरी के बाद गद्दी पर कौन बैठा? तो उसका trusted slave Qutubuddin Aibak, Turkish slave था, 1206 एडी में गद्दी पर बैठा। और टर्किश सल्तनत को इंडिया में फैलाने में कुतुबुद्दीन ऐबक ने एक मेजर रोल प्ले किया। यहाँ पे ममलूक नाम का जो शब्द है, ये शब्द का मतलब क्या है? ममलूक एक अरेबिक शब्द है, इसका मतलब होता है ओन्ड। ओन्ड का मतलब क्या हो गया कि भाई एक ऐसा पर्सन जिसके ऊपर राज है सुल्तान का, जो सुल्तान बोलेगा वो वो पर्सन करेगा। अगर सुल्तान बोलता है अपनी गर्दन काट लो तो वो गुलाम अपनी गर्दन काट लेगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे इस ममलूक का मतलब होता था owned. It used to distinguish the imported Turkish slaves meant chiefly for military service from the humble slaves used for domestic और इकोनॉमिक पर्पसेस। समझिए बात को। ममलूक शब्द एक बहुत स्पेशल शब्द था। स्लेव्स तो उस समय सोसाइटी में थे ही। अब ये टर्किश आए यहाँ पे, इन्होंने बहुत सारी औरतों को कब्जा कर लिया, बच्चों को कब्जा कर लिया, उनको अपना स्लेव बना लिया। अब ये स्लेव क्या करेंगे? हारेम में रहेंगे। फिर ये जो बच्चे हैं ये जाके पानी पिलाएंगे, खाना परसेंगे, घास काटने का काम करेंगे, जो छोटे मोटे टाइप का काम करेंगे, बाथरूम साफ करना, ये सब काम लोग करेंगे। तो ये घर के स्लेव्स हैं, डोमेस्टिक सर्वेंट्स हैं। लेकिन ये जो ममलूक स्लेव हैं ये कुछ स्पेशल स्लेव हैं। ये वो स्लेव हैं जो स्पेसिफिकली लाए गए हैं मिलिट्री सर्विस देने के लिए। तो वापस आ जाते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक पर। अगर कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करो तो टर्किश सल्तनत को इंडिया में फैलाने में एक बहुत मेजर रोल किया, एक प्ले किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। फिर आप देखोगे कि एक और स्लेव था आपका मोहम्मद गोरी का, मोइजुद्दीन का, जिसका नाम था यालदुस। मोइजुद्दीन मोहम्मद गोरी एक ही है, अभी भी कंफ्यूज हो रहे हो तो बता देता हूँ। तो मोइजुद्दीन का जो दूसरा स्लेव था यालदुस, यालदुस ने गजनी के ऊपर कब्जा किया। अभी गजनी नाम की जगह भी अब यहाँ पे इन टर्क्स के अंदर था, मोहम्मद गोरी के अंदर। और ये जो पर्टिकुलर आपका इंडिया के डोमिनेंस थे ये भी इन टर्क्स के अंदर थे, गोरी के अंदर। अभी गोरी मरा तो ये जो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक था, इसका कब्जा आ गया इंडिया के ऊपर, इंडिया के डोमिनेंस के ऊपर, और ये जो यालदुस था इसने गजनी के ऊपर कब्जा कर लिया। अब ये जो गजनी पे यालदुस था, यालदुस ने बोला कि भाई गजनी तो कैपिटल है, यहीं से तो सब चीज़ की शुरुआत हुई है, तो अगर मेरा गजनी के ऊपर कंट्रोल है तो इंडिया का भी सुप्रीम रूलर मैं हूं, यानी कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है ये मुझे रिपोर्ट करेगा। ऐसा बोला यहाँ पे यालदुस ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ने मना कर दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने बोला कि तुम भी उसके स्लेव थे गोरी के, मैं भी गोरी का स्लेव था, मैं गोरी का गुलाम था, तुम्हारा गुलाम नहीं हूं। ये बोलेगा यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने गजनी के साथ सारे लिंक तोड़ लिए। मतलब कि गजनी के जो यालदुस था, यालदुस की सीनियरिटी, यालदुस की ओनरशिप मानने से यहाँ पे मना कर दिया कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो पहले क्या था कि गोरी सेंट्रलाइज लीडर था गजनी का भी और इंडियन डोमिनेंस का भी। गोरी मरा तो गजनी चला गया यालदुस के पास और इंडिया में दिल्ली सल्तनत के ऊपर कब्जा हो गया किसका, कुतुबुद्दीन ऐबक का। और ये कहीं ना कहीं दिल्ली सल्तनत के अच्छा हुआ, इंडिया के लिए अच्छा हुआ, क्योंकि पहले कहीं ना कहीं इंडिया सेंट्रल एशियन पॉलिटिक्स के साथ जुड़ा हुआ था और अब इंडिया कहीं ना कहीं सेंट्रल एशियन पॉलिटिक्स से टूट चुका था। सेंट्रल एशियन पॉलिटिक्स में क्या था कि अगल बगल के जो एम्पायर था, पहले सेलजुक एम्पायर था, गजनविड एम्पायर था, ख्वारिज्म एम्पायर था, ये सब आपस में लड़ते रहते थे और उस लड़ाई के चलते बहुत सारे लोग कभी-कभी इंडिया की तरफ आने लगते थे जब वो वहां हार जाते थे। अब क्या था कि एक ही राज के दो जो स्लेव थे उन्होंने अपना अपना इलाका बांट लिया और अपना अपना इलाका बांट लिया, तो अब दिल्ली सल्तनत यहाँ पे सेंट्रल एशियन पॉलिटिक्स से अलग हो गया। ठीक है, फिर अब बात करते हैं, यहाँ से शुरुआत होगी किसकी, भाई Iltutmish की। 1210 से लेकर 1236 कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है 1210 एडी में। ओके, किस लिए? कुतुबुद्दीन ऐबक ने 4 साल ही राज किया, ज्यादा लंबा राज कर नहीं पाए यहाँ पे ये, वैसे तो एफिशिएंट रूलर थे ये। घोड़े पे ये चौगन खेल रहे थे। चौगन एक प्रकार का मॉडर्न डे पोलो है। मॉडर्न डे पोलो में आपने देखा होगा कि लोग घोड़े पर चढ़े हुए होते हैं, उनके हाथ में एक रैकेट होता है, उस रैकेट से वो बॉल मारते हैं, तो ये होता है पोलो। उस समय पे एक ऐसा ही गेम होता था जिसका नाम होता था शौगन। तो शौगन खेल रहे थे यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक, घोड़े पर से गिर पड़े, इनको चोट लगी और इनकी यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। उसके बाद ऐबक के बाद गद्दी पर कौन बैठेंगे, Iltutmish. Iltutmish दामाद थे किसके, ऐबक के, सन इन लॉ थे। अब समझिए यहाँ पे ऐबक का एक बेटा भी था और बेटे ने बोला कि मेरा बाप मरा है तो मैं गद्दी पर बैठूंगा। Iltutmish कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा क्लोज था कुतुबुद्दीन ऐबक के। Iltutmish को पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन चलाना आता था, तो Iltutmish ने कहा कि गद्दी पर मैं बैठूंगा। अभी गद्दी के दो कंटेस्टेंट आ गए और यहाँ पे जब दो कंटेस्टेंट आ गए तो ऑब्वियस सी बात है दोनों को लड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे Iltutmish को हराना पड़ा ऐबक के बेटे को गद्दी पर बैठने के लिए। यानी कि आप समझिए इस तुर्किक dynasty में शुरुआत में एक बात क्लियर हो गई कि ऐसा नहीं है तो बाप राजा है तो बेटा ही राजा बनेगा, नहीं, बाप का एक स्लेव भी राजा बन सकता है। मतलब कि ये जो Mamluk/Slaves होते थे, ये जो मिलिट्री सर्विस वाले स्लेव होते थे दिल्ली सल्तनत में, ये कहीं ना कहीं राजगद्दी के लिए बड़े इंपॉर्टेंट हुआ करते थे, ठीक है ना। और इन्होंने कहीं ना कहीं राजगद्दी के ऊपर लंबे समय तक राज भी किया है। ओके, और जब Iltutmish गद्दी पर बैठा तो Iltutmish को बोला गया है real consolidator of Turkish conquests in India. कहीं ना कहीं Iltutmish ने बहुत हद तक टर्किश कॉन्क्वेस्ट को इंडिया में आगे बढ़ाया है। फिर आप देखोगे कि जब यहाँ पे Iltutmish गद्दी पर बैठेगा तो जगह जगहों पे रेबेलियन होने शुरू हो जाएंगे। जगह जगह पे ये जो दिल्ली सल्तनत की डोमिनेंस थी वो Iltutmish के राज को मानना बंद कर देंगी। सबसे पहले अली मर्दन खान, अली मर्दन खान ने बोला कि भाई बंगाल और बिहार का राजा मैं हूं। बख्तियार खिलजी के बाद कहीं ना कहीं अली मर्दन खान बंगाल और बिहार में डोमिनेट हो रहा था, उसने बोला बंगाल बिहार का राजा मैं हूं। कुबाचा ने बोला, कुबाचा भी एक फेलो स्लेव था ऐबक का, उसने बोला कि कौन ऐबक का दामाद, मैं इंडिपेंडेंट रूलर हूं मुल्तान का, और लाहौर को इसने सीज कर लिया और कुछ पंजाब के हिस्सों को सीज कर लिया। फिर आप देखोगे कि Iltutmish के कुछ ऑफिसर्स थे, उसने Iltutmish की अथॉरिटी मानने से मना कर दिया। बहुत सारे राजपूतों को मौका मिल गया, उन्होंने देखा कि इसके खुद के ही ऑफिसर्स इसके खिलाफ बगावत कर रहे हैं तो हम क्यों ना करें, राजपूतों ने भी यहाँ पे बगावत कर दी। कुल मिला के बिल्कुल केओस सा फैलने लगा। एक समय पे Iltutmish को लगा कि सब कुछ हमारे हाथ से जा रहा है, लेकिन Iltutmish डरने वाला नहीं था, ना ही Iltutmish घबराने वाला था। He was a very able administrator, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सी जगहों पे Iltutmish के खिलाफ रिबेलियन हो गया। राजपूत ने भी कलिंजार, ग्वालियर, ईस्टर्न राजस्थान जहाँ पे अजमेर और बयाना आता है, यहाँ पे टर्किश रूलर्स को कुछ समय के लिए हटा दिया गया और कुछ समय के लिए इन राजपूत ने अपनी इंडिपेंडेंस को यहाँ पे असर्ट कर दिया। लेकिन इंडिपेंडेंस को असर्ट करने का मतलब ये नहीं है कि इंडिपेंडेंस आपको मिल गई। सबसे पहले Iltutmish ने बोला, अब देखिए कंसोलिडेट करना था, इस प्रकार की जो रेबेलियंस था उनको दबाना था। सबसे पहले Iltutmish का ध्यान गया नॉर्थ वेस्ट की तरफ। नॉर्थ वेस्ट की तरफ एक नया आप कह सकते हो चीज हो रही थी कि भाई ख्वारिज्म शाह गजनी जीत चुका था। गजनी में आपको पता है यालदुस था, यालदुस से कहीं ना कहीं कनेक्शंस तोड़ दिए थे Iltutmish ने, लेकिन इस गजनी के ऊपर ख्वारिज्म शाह ने अटैक किया और गजनी को जीत लिया। अब गजनी यहाँ पे कहीं ना कहीं दिल्ली सल्तनत की बाउंड्री के आसपास खड़ा है, तो टेंशन में आ गया Iltutmish. Iltutmish को लगा कि भैया ये ख्वारिज्म शाह तो मेरे लिए सबसे ज्यादा डेंजरस है, तो सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट की तरफ गया Iltutmish. समझ गए। ख्वारिज्मी एम्पायर उस समय पे सेंट्रल एशिया में बहुत बड़ा था और इसका फ्रंटियर इंडस तक पहुंच गया था। कहीं ना कहीं Iltutmish को इसको रोकना जरूरी था, तो Iltutmish सबसे पहले लाहौर गया और लाहौर पे जाके उसने कब्जा किया। तो ये जो आप कह सकते हो कि बगावत हुई थी किसकी तरफ से, कुबाचा की तरफ से, जिसने मुल्तान और लाहौर पे कब्जा कर लिया था। सबसे पहले कुजा-, कुबाचा को जाके हटाया और लाहौर को अपने कब्जे में लिया Iltutmish ने। ठीक है भाई। अब यहाँ पे Iltutmish के फेवर में कुछ चीजें हो गई। 1218 में हुआ ये कि जो ख्वारिज्मी एम्पायर था इसके ऊपर अटैक हो गया मंगोलों का, और मंगोल कहीं ना कहीं इस ख्वारिज्मी एम्पायर से भी ज्यादा डेंजरस थे। आपको मैंने पहले बताया कि ख्वारिज्मी एम्पायर काफी डेंजरस रहा है, गजनविड्स को तो दौड़ा दौड़ा के मारा इन ख्वारिज्मी एम्पायर वालों ने। तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पे देखोगे कि जब मंगोलों का अटैक होगा तो ये खारिज्मी भी यहाँ पे हार जाएंगे। और उसके बाद आप समझोगे कि जो मंगोल्स थे बहुत ताकतवर हो गए, चाइना से लेके मेडिटेरेनियन सी। सोचिए मेडिटेरेनियन सी का शोर लगता है टर्की, प्रेजेंट डे टर्की के साथ, present day Turkey, Syria, Israel, ये सब बाउंड्रीज बनाते हैं मेडिटेरेनियन सी। कहाँ मेडिटेरेनियन सी और कहाँ चाइना, पूरा का पूरा इलाका मंगोलों के अंदर, समझ गए। कैस्पियन सी से लेकर रिवर जक्सार्तस तक मंगोलों के अंदर। ये जो जक्सार्तस रिवर है ना, ये सिर दरिया रिवर है, सिर दरिया रिवर को जक्सार्तस कहा जाता है, ऑक्सस को अमुदरिया कहा जाता है, याद रखिएगा। अभी मंगोल्स की टेरिटरी की बात की तो मंगोल्स की टेरिटरी देख लेते हैं। ये जो पूरा का पूरा रेड रंग का रास्ता आपको दिखाई दे रहा है ना इलाका, ये पूरे की पूरी मंगोल की टेरिटरी है, समझ गए। यहाँ पे आपको मेडिटेरेनियन सी नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको ब्लैक सी नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको कैस्पियन सी नजर आ रहा है। ये पूरा का पूरा इलाका मंगोलों के अंदर था, पूरे चाइना के ऊपर, समझ गए। पूरे आप यहाँ सकते हो तो पर्शिया के ऊपर, काफी बड़े इलाके में मंगोलों ने अपना कब्जा कर लिया था। और इन मंगोलों से हमारे दिल्ली सल्तनत के जो राजे थे, जो कि इस पर्टिकुलर इलाके में राज कर रहे थे, ये बड़े परेशान थे, सोच रहे थे भैया कैसे बचे इनसे। एक्चुअली में मंगोलों ने दिल्ली सल्तनत को किस हद तक परेशान किया, इसके बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पे आप ये समझिए कि सबसे पहले नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर को सिक्योर किया यहाँ पे Iltutmish ने, कुबाचा को मुल्तान और उच्च से उखाड़ फेंका। अब दिल्ली सल्तनत की जो हदें थी वो फिर तक इंदस तक पहुंच गई थी। तो अभी जो नॉर्थ वेस्ट में जो रेबेलियन था उसको कहीं ना कहीं Iltutmish ने दबा दिया था और वो इलाका Iltutmish में अपने कंट्रोल के अंदर ले लिया था। यहाँ पे चलिए एक रेबेलियन तो यहाँ पे दब गया। नेक्स्ट बात करेंगे, अब ये दूसरी तरफ जाएगा, तो अब कहाँ जाएगा? बंगाल बिहार की तरफ। बंगाल और बिहार में एक पर्सन इवाज नाम का, उसने सुल्तान घियासुद्दीन का टाइटल अपने पास ले लिया था और बोला कि मैं इंडिपेंडेंट हूं। जनरस रूलर था, एबल था, लोगों के लिए इसने काफी काम किए। ओके, फिर आप देखोगे सेना रूलर्स ऑफ ईस्ट बंगाल और हिंदू रूलर्स ऑफ ओडिशा और कामरूप के साथ भी सुल्तान घियासुद्दीन की काफी लड़ाई हुई, लेकिन फिर भी सेना रूलर्स भी थोड़े मोड़े इलाके में थे, ओडिशा और कामरूप के रूलर्स भी अपने अपने इलाके में थे। फिर आप देखोगे कि Iltutmish ने अपने बेटे को बोला कि जाओ तुम इयाज से जाके जंग लड़ो, इलाका जीतो। 1226 से लेके 1227 तक आप यहाँ पे देखोगे कि Iltutmish के बेटे के साथ एक जंग लड़ी इवाज ने लखनौती के पास, ठीक है, और यहाँ पे इवाज हार जाएगा और मारा जाएगा और ये पूरा का पूरा बंगाल और बिहार फिर से दिल्ली के अंदर आ जाएगा। लेकिन बंगाल और बिहार के ऊपर कंट्रोल कर पाना अपने आप में मुश्किल काम है, क्योंकि सोचिए ये रहा आपका इंडिया, यहां कहीं है दिल्ली और यहां कहीं है बंगाल बिहार। अब ये उस समय का फ्लाइटों का जमाना नहीं है, बंगाल और बिहार दूर है आपका दिल्ली से, तो बंगाल और बिहार के ऊपर राज कर पाना दिल्ली में बैठे बैठे, इसमें लॉजिस्टिकल कैपेबिलिटीज मतलब लॉजिस्टिकल चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं। प्लस बंगाल बिहार के रूलर अक्सर कर यहाँ पे बवाल भी कर देते थे कि हम अलग हैं, हम तुम्हारे रूल के अंदर नहीं आएंगे, इस प्रकार की चीजें अक्सर कर वहां पे होती रहती थी।
बहरहाल आप देखोगे कि जैसे तैसे करके Iltutmish ने बंगाल बिहार के ऊपर कंट्रोल कर रखा था। फिर ग्वालियर और बयाना के ऊपर कंट्रोल किया, अजमर और नागौर के ऊपर इसने कैलकुलेट मतलब कंट्रोल किया। ओके, तो इस तरीके से धीरे धीरे करके अपने इलाके को फैलाना शुरू किया यहाँ पे किसने, Iltutmish ने। फिर Iltutmish ने रणथंबोर में और जालोर में भी अपने एक्सपेडिशंस भेजे जीतने के लिए। फिर आप देखोगे कि मेवाड़ की कैपिटल नगड़ा पे भी उसने अटैक किया, बट इस अटैक का कोई ज़्यादा फायदा नहीं हुआ क्योंकि गुजरात की आर्मी आ गई थी वहाँ पर राणा को बचाने के लिए। बाद में गुजराती आर्मी से बदला लेने के लिए चालुक्यास ऑफ गुजरात के अगेंस्ट भी यहाँ पे एक सेना भेजी Iltutmish ने, लेकिन पूरी तरीके से जीत नहीं पाया। Iltutmish की सेना को यहाँ पे बहुत सा नुकसान हुआ। तो आप देखोगे कि बहुत से मिलिट्री एक्सपेडिशंस में Iltutmish ने बहुत सारा इलाका जहाँ पे उसके अगेंस्ट रिवॉल्ट हो गया था उसको जीता। एट द सेम टाइम बहुत सारे इलाकों में उसको डिफीट भी मिली। ऐसा नहीं था कि हर जगह उसने जीत ली। कहीं ना कहीं बंगाल बिहार जीता, बट वहाँ रेबेलियन होते रहते थे। नॉर्थ वेस्ट पे उसने पूरा कब्जा किया, गुजरात के इलाके पे उसने थोड़ा जीता, सेंट्रल इंडिया में उसने थोड़ा जीता, कई जगहों पे वो हारा भी। तो इस प्रकार की चीज़ें चल रही थी। Iltutmish मतलब ऐसा नहीं था कि बहुत बड़े इलाके में कब्जा कर ले गया, लेकिन जो भी उसके पास लिमिटेड समय था, जी हाँ 1210 से लेके 1226 साल, वैसे तो 1236 मतलब वैसे तो 26 साल आपको एक बहुत बड़ा समय लगेगा, बट एक्चुअली में 26-27 साल हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव में बहुत ज़्यादा नहीं होते। अरे भाई इलाके जीतने में समय लगता है। फिर आएंगी Raziya सुल्तान। Raziya सुल्तान एक्चुअली में एक लेडी थी और इस लेडी के चलते, लेडी होने के चलते काफ़ी डिसएडवांटेज में रही। अपने लास्ट ईयर में Iltutmish को पता था कि उसकी मृत्यु होने वाली है और सक्सेशन में प्रॉब्लम होगी। Iltutmish को प्रॉब्लम थी कि भाई अगर मैं मर गया तो बाद में राजपाट कौन संभालेगा। जब उसने अपने बेटों की तरफ देखा तो उसको समझ में आया कि उसका एक भी बेटा इस राजपाट के लायक नहीं है। उसने बहुत सोचा किसको मैं राज दूं, किसको राज दूं, पर उसको समझ में नहीं आया कि किस बेटे को वो राज डिक्लेयर करे, चूंकि यहाँ पे बहुत सी पॉलिटिकल इंट्रीग्स होती हैं, राजा को बहुत हद तक इंडिपेंडेंट रहना जरूरी होता है और किसी भी बेटे के अंदर उसको इस प्रकार की काबिलियत नहीं नजर आई। अभी नहीं नजर आई तो करें क्या, कुछ तो करना है। ये काबिलियत यहाँ पे आप देखोगे कि Iltutmish को नजर आएगी अपनी बेटी के अंदर, जो कि थी Raziya सुल्तान, ठीक है। और फाइनली बहुत सोचने समझने के बाद उसने नॉमिनेट किया अपनी बेटी को, और अपनी बेटी को राजगद्दी पे बैठाने के लिए बहुत हद तक यहाँ पे Iltutmish ने कोशिश भी की। Iltutmish ने अलग-अलग नोबल्स के साथ बातचीत की, थियोलॉजियंस के साथ बातचीत करी, उनको कन्विंस किया कि ठीक है भाई Raziya सुल्तान की बादशाहत पे आप लोग कन्विंस हो जाओ। और जब तक भाई Iltutmish जिंदा थे तब तक तो सब कुछ सही था। अभी ऐसा नहीं था कि पहले इस्लामिक हिस्ट्री में कभी वुमेन्स ने राज नहीं किया, और क्वीन बनी थी वुमेन, ईरान में भी बनी थी, इजिप्ट में बनी थी, रीजेंट्स की तरह काम किया था। लेकिन प्रॉब्लम तब थी कि तब बनी थी क्वीन जब कोई बेटा नहीं है राज करने के लिए, या वो तब बनी है जब बेटा बहुत छोटा है, प्रिंस बहुत छोटा है, तो उसके बिहाफ पे एज अ रीजेंट वो राज कर रही है। लेकिन इस केस में चीजें अलग थी। Iltutmish के बहुत सारे बेटे थे और उन बेटे में से चुनने की बजाय एक बेटी को यहाँ पे चुन लिया, वो कहीं ना कहीं टर्किश नोबल्स को पसंद नहीं आया। टर्किश नोबल्स यहाँ पे बहुत परेशान हो गए, उनको यह पसंद नहीं था कि एक वुमेन उनके ऊपर खड़े होकर उनको आजाद आदेश दे।
ठीक है, और इस समय पे मोनार्की और टर्किश चीफ्स के बीच में एक प्रकार की लड़ाई भी यहाँ पे शुरू हो गई थी। It marked the beginning of a struggle for power between the monarchy and the Turkish chiefs, sometimes called the Forty or the Chahalgani. समझिए बात को, लीडर कौन है? Raziya सुल्तान। अभी Raziya सुल्तान के लीडरशिप को मानने के नॉबल्स तैयार नहीं है। नॉबल्स कौन होते हैं? मिनिस्टर समझ लीजिए। आज की डेट में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हो गए, तो ऊपर मोदी जी बैठे हैं, नीचे बाकी नॉबल्स हैं आपके अमित शाह जी हो गए और धर्मेंद्र प्रधान हो गए, जो भी आपके अलग अलग मिनिस्टर्स हैं वो बैठे हुए हैं। अब ये मिनिस्टर्स नीचे चालें ही चलते रहते थे, क्योंकि अब ये जो Chahalgani थी, ये जो नोबिलिटी थी, जो आप कह सकते हो कि जो 40 मिनिस्टर्स थे, नोबिलिटी थी, ये चाहती थी कि जो राजा है ये राजा हमारे हिसाब से राज करे, हम जो बोल रहे हैं वो सुने। ठीक है, ये जो चीफ्स थे ये भैया अपने पावर और एरोगेंस में डूबे हुए थे। ये चाहते थे कि कोई भी अगर गद्दी पर बैठा हो तो वो हमारे हिसाब से काम करे। तो सबसे पहले तो Chahalgani ने कोशिश की कि Raziya सुल्तान को कहीं ना कहीं इसको आप कह सकते हो कि मैनिपुलेट करो, इसको हमारी बातें मानने पर मजबूर करो। बहुत समय तक इन्होंने Raziya के साथ दिमाग लगाए, लेकिन Raziya यहाँ पे बहुत ही काबिल लेडी थी, काबिल वुमेन थी। उसके बाप ने उसको ऐसे ही गद्दी पर नहीं बैठा दिया था। Iltutmish एक बहुत बड़ा राजा था, उसने ऐसे Raziya सुल्तान को गद्दी पर नहीं बैठाया था। उसको पता था कि Raziya के अंदर टैलेंट है। तो Raziya यहाँ पे Chahalgani की बातों में नहीं आई। Chahalgani ने बहुत भड़काने की कोशिश की, बहुत आप कह सकते हो डिगाने की कोशिश की Raziya को, बट वो डिग नहीं पाई। उसके बाद उसका अपना ही रूल करने का तरीका था। ठीक है, वो इन टर्किश नॉबल्स की बात नहीं सुनती थी। वो जब भी कोर्ट में आती थी तो वो बुर्का नहीं पहनती थी। पहले क्या था कि जो लेडीज थी पर्दे में रहती थी, आज भी रहती हैं, ठीक है, मुस्लिम कल्चर का पार्ट है ये, लेकिन ये पर्दे में नहीं रहती थी। ये कहीं ना कहीं पर्दा हटा के सबके सामने कोर्ट में बैठती थी, हंट करती थी, आर्मी के साथ वॉर में लड़ने जाती थी। तो ये सब देख देख के कहीं ना कहीं नोबल सोचते थे कि ये तो भाई हमारे सर पे चढ़ के बैठी हुई है, ऐसे कैसे हो जाएगा। रणथंबोर के अगेंस्ट राजपूत को कंट्रोल करने के लिए एक्सपेडिशन भेजा यहाँ पे। पूरे अंपायर में लॉ एंड ऑर्डर लाने में सक्सेसफुल रही यहाँ पे Raziya, बट कहीं ना कहीं Chahalgani को कंट्रोल कर पाना यहाँ पे बड़ा मुश्किल था। ठीक है, अब आप समझो कि यहाँ पे Raziya को कुछ बहुत ही भरोसे के बंदे भी चाहिए थे अपने बगल में। देखिए Raziya को ये पता था कि जो Chahalgani है ये तो इसके पीछे पड़े हैं, कभी इसकी मदद करेंगे नहीं। और एक जो एबल रूलर होता है उसके अपने नीचे जो मिनिस्टर चाहिए होते हैं वो मिनिस्टर बहुत इंपॉर्टेंट चाहिए होते हैं। ऐसे मिनिस्टर्स चाहिए होते हैं जो उसकी मदद करें सही समय पे। अब यहाँ पे एक आप कह सकते हो कि नॉन टर्किश पर्सन को एक इंपॉर्टेंट पोस्ट पे अपॉइंट किया Raziya ने। Raziya ने याकूत खान को superintendent of royal stable appoint कर दिया। याकूत खान एक एबेसिनियन था, वो टर्क नहीं था। इस बात से कहीं ये जो टर्किश नोबिलिटी थी वो नाराज हो गई। ये टर्किश नोबिलिटी सोचती थी कि नोबिलिटी केवल टर्क्स के लिए है और एक तो ये लेडी हमारे ऊपर राज कर रही है, ऊपर से इसने एबिनिसियन नोबल याकूत खान को हमारे ऊपर बैठा दिया। मतलब याकूत खान को ऊपर नहीं बैठा, याकूत खान को पोजीशन दी गई superintendent of the royal stable की, मतलब कि एक इंपॉर्टेंट मिनिस्टर की पोजीशन समझ लीजिए आपने दी है यहाँ पे Raziya ने। और Raziya इसको याकूत खान को ऊपर की पोजीशन इसलिए दे रही चूंकि Raziya याकूत खान पे भरोसा करती थी, और याकूत खान पे भरोसा करने की वजह से कभी कोई इंपॉर्टेंट सलाह मशवरा करना है तो Chahalgani से तो पूछ नहीं सकती, चूंकि Chahalgani उल्टी सीधी बकवास करेंगे, तो वो याकूत खान और एक दो ऐसे उसने और लोग रखे थे जिससे वो पूछती थी, ठीक है। तो वो कुछ ऐसे नॉबल्स लेके आना चाहती थी जो उसके प्रति लॉयल हो, और यहाँ पे एक नॉन टर्क यकूत खान को वो ऊपर लेके आई जो कि एक एबिलिसियन नॉबल था। अब ऑब्वियस सी बात है, ये यकूत खान किसी भी Chahalgani को यहाँ पे पसंद नहीं आता था, ओके। फिर बाद में यहाँ पे Raziya के ऊपर इल्जाम भी लगने लगे कि इस Raziya का याकूत खान से कहीं ना कहीं चक्कर चल रहा था। अब बहुत सारे पब्लिकेशंस में आपको लगेगा, दिखाई पड़ेगा, लिखा हुआ मिलेगा कि Raziya का प्रॉपर याकूत खान के साथ कोई अफेयर था, लेकिन बहुत सारे कंटेम्प्रेरी राइटर्स ने लिखा है कि भाई Raziya का कोई इंटीमेसी नहीं थी, आप कह सकते हो याकूत खान के साथ, याकूत खान के साथ there was no intimacy of Raziya. बहरहाल इंटीमेसी थी या नहीं थी वो एक अलग बात है। प्रॉब्लम, अब जब कोई सुल्तान बैठता है, सुल्तान अपने हरम में 500 औरतें रखे तो किसी को टेंशन नहीं है, लेकिन अगर यहाँ पे एक Raziya एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को एज अ नोबल अपॉइंट करके रखे, जिसमें भी कंटेम्प्रेरी राइटर्स कर रहे हैं कि उसका उसके साथ कोई नहीं था, he was an important adviser, but कुछ लोग कहते हैं कि उसका उसके साथ कुछ अफेयर टाइप का था। अब जो था नहीं था, चूंकि वो एक लेडी थी तो उसको यहाँ पे रूल नहीं करने दिया जा रहा था। क्योंकि एक नॉर्मल केस में सुल्तान तो हज़ार, डेढ़ हज़ार, तीन हज़ार, दस हज़ार कितनी भी औरतें रखता था हरम में, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी, ठीक है। बट यहाँ पे Raziya एक लेडी थी तो उसका राज झेला नहीं जा रहा था, तो उसमें कमियां पे कमियां निकाल रहे थे। बहरहाल यहाँ पे Raziya के सामने कुछ और प्रॉब्लम्स आएंगी। लाहौर में और सिरहिंद में रेबेलियन हो जाएंगे और Raziya खुद लाहौर जाएगी उस रेबेलियन को दबाने के लिए, और कहीं ना कहीं वहां के गवर्नर को कंपेल करेगी कि मेरी अथॉरिटी मानो, और गवर्नर को झुका देगी। फिर वो सिरहिंद जाएगी। सिरहिंद जब वो जा रही होगी तो एक रेबेलियन हो जाएगा, इंटरनल रेबेलियन कैपिटल में, और यहाँ पे याकूत खान को मार दिया जाएगा। ऐसा बोला गया कि याकूत खान को बाकायदे स्ट्रैटेजी के साथ मारा था, क्योंकि Chahalgani की बनती नहीं थी याकूत खान के साथ। और Raziya को इम्प्रिजन कर दिया गया तबर हिंदा में। एक चाल चली गई और Raziya को तबर हिंदा में इम्प्रिजन कर दिया गया। ये तबर हिंदा पता है कहाँ पे? भटिंडा, पंजाब। भटिंडा, अभी थोड़ी देर पहले ही पिछली वीडियो में मैंने तबर हिंदा की बात की है। तबर हिंदा वही जगह है जिसको लेके पृथ्वीराज चौहान के बीच में और मोहम्मद गोरी के बीच में लड़ाई हुई थी, और इसी के आप कह सकते हो कि फोर्ट में यहाँ पे Raziya को बंद किया गया था। लेकिन Raziya ने अपने कैप्टर अल्तुनिया के साथ शादी की और अपने आप को वहां से छुड़ाया। और देखिए Raziya बहुत शातिर लेडी थी, उसको पता था कि पॉलिटिक्स किस तरीके से काम करती थी। तो जो उसका कैप्टर था अल्तुनिया, उसको पटा के उसके साथ शादी करके पहली बात तो वो जेल से बाहर निकली। लेकिन कहीं ना कहीं किस्मत उसके साथ नहीं थी। जब भी उसकी लड़ाई हुई वो वैलेंटली लड़ी, और कहीं ना कहीं एक फॉरेस्ट के थ्रू जब वो पास हो रही थी उस समय पे कुछ बैंडिट्स ने उसके ऊपर अटैक किया और वहां पे Raziya की मृत्यु हो जाएगी। तो एक एबल एडमिनिस्ट्रेटर की यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। कहीं ना कहीं अगर वो दिल्ली पहुंच जाती तो शायद वो Chahalgani को सबक सिखा देती, याकूत खान की मौत का बदला भी ले लेती, लेकिन वो दिल्ली पहुंच ही नहीं पाई, रास्ते में उसकी मृत्यु हो गई।
तो ये थी Raziya की कहानी, एक इंपॉर्टेंट और एबल एडमिनिस्ट्रेटर। बस केवल तीन, साढ़े तीन, चार साल इसने राज किया, ज़्यादा ये राज नहीं कर पाई या फिर कह लीजिए इसको राज करने नहीं दिया गया। कुल मिला के बात ये है। नेक्स्ट पे हम लोग चलेंगे, बलबन की बात करेंगे। बलबन का एरा आएगा 1246 से लेकर 1287 तक, और बलबन में आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें पता चलेंगी। ओके, अब आगे आने वाले जो रूलर्स हैं ना, वो Chahalgani को उनकी औकात दिखाएंगे। ये जो Chahalgani बहुत हीरो बन रहे थे ना Raziya के साथ, एक एक करके इनको ठोका जाएगा। तो उसको हम अगले में बात करेंगे। Thank you for watching friends, I hope आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। Have a great day, good bye.